हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 10 में Microsoft store is missing या Not Showing या नॉट इंस्टॉलेशन, इस तरह का एरर आता है या इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है W S R E S E T, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ऑटोमेटिक ये रीसेट होके ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये रीसेट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। अब आप चेक कर लीजिएगा आपका जो भी प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। मान लीजिए अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इस केस में आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है पावर सेल। पावर सेल टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहां पे आपको एक कमांड मिलेगा, उस कमांड को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ये कमांड पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के लिए दो तरीका है। एक तो तरीका ये है कि आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है, इसके बाद यहाँ पे आपको एडिट पे जाना है, इसके बाद यहाँ से आप पेस्ट पे क्लिक करके इस कमांड को यहाँ से पेस्ट कर सकते हैं। नहीं तो दूसरा तरीका ये है, आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूँ। शॉर्टकट तरीका ये है कि आपको क्या करना है, माउस का कर्सर यहाँ पे रखना है, इसके बाद माउस का राइट बटन यहाँ पे प्रेस कीजिएगा। प्रेस करने के बाद इस तरह से ये कमांड पेस्ट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये कमांड रन हो जाएगा। रन होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, ओपन करके चेक कर लेना है। आपके केस में जो भी प्रॉब्लम था यह प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है, यानी तो आपके केस में जो भी प्रॉब्लम होगा माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से रिलेटेड सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.